हे फ्रेंड्स, देखिए बहुत ज़बरदस्त कंपनी आज हम लेकर आए हैं फिर से। और इसका अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देखेंगे तो बहुत ही शानदार है। हमेशा से देखिए प्रमोटर्स के पास इकतालीस पॉइंट अट्ठारह की शेयर होल्डिंग बनी हुई है। और अगर एफआईआई देखें तो एफआईआई लगातार इसमें स्टेक बढ़ा रहे हैं। जहाँ कहीं बारह परसेंट का हुआ करता था वहाँ है अब लगभग साढ़े बाईस का, और पाँच परसेंट के लगभग डीआईआई के पास भी है। पब्लिक के पास है सिर्फ इकतीस परसेंट। और अगर इसका कोज और प्रोज देखेंगे तो बहुत ही शानदार है। प्रोज में सब कुछ, लेकिन कोज में कुछ भी नहीं है। ये देखिए यहाँ पर अगर हम देखें इसके कोंज और प्रोज तो ऊपर देखिए साइड में है इधर कोंज और ये है प्रोज। तो कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है और अपने बुक वैल्यू के लगभग पे ट्रेड कर रही है अभी, और गुड क्वार्टर इसने दिया है कंपनी ने अभी भी। और अगर कंपनी का सी ए जी आर देखें हम पिछले पाँच साल का तो बयालीस परसेंट से बना हुआ है, और डेबिटर डेज भी इसने इम्प्रूव किए हैं अपने। तो बहुत ही शानदार ये कंपनी मेरे को लगी। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर ज़रूर, ताकि ऐसी वीडियो आपको देखिए हमेशा मिलती रहेंगी। चलते हैं फिर जान लेते हैं कंपनी के बारे में, क्या करती है कंपनी, क्या नाम है कंपनी का। तो पहले सेल्स वगैरह देख लेते हैं इसकी, पहले बैलेंस शीट वगैरह। तो यहाँ अभी सेल्स पर आ चुके हैं हम। यहाँ आप देखेंगे तो कभी 700 करोड़ की ये सेल्स हुआ करती थी, हमेशा बढ़ते हुए देखिए 700 के बाद 1100, 1500, 1700 और एक बार ये डिप, डिप आया 1400 करोड़ का, लेकिन फिर 2500 करोड़ तक ये पहुंच चुकी है। ये क्वार्टरली सेल्स है और बहुत शानदार इसमें एक हमें बढ़त देखने को मिल रही है। अगर हम प्रॉफिट देखें तो एक छोटी सी ये 9000 करोड़ की कंपनी है, जहां कभी 2 करोड़ के प्रॉफिट हुआ करते थे वहां 316 करोड़ के प्रॉफिट हैं अब। और अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट में भी बहुत अच्छी बढ़त हमें देखने को मिली है। देखिए 2 करोड़ से दो सौ सैंतीस करोड़ नेट प्रॉफिट। हाँ, बीच में जो है इससे भी ज़्यादा अच्छे प्रॉफिट हुए थे, इस बार थोड़ा सा ये रिजल्ट ख़राब आया था। तो शेयर जो है नौ सौ रुपये था, अब ये शेयर छः सौ रुपये के आसपास आ गया है और अब इसमें नई ख़रीदारी का समय बन रहा है, तो अभी ख़रीदारी इसमें की जा सकती है। अगर इसी को हम देखिए, अगर ईयरली सेल्स के हिसाब से देखें, ईयरली के हिसाब से, तो ईयरली में देखिए 2013 में चार हज़ार दो सौ तिरपन करोड़ की सेल्स हुई थी और इस बार हुई है दस हज़ार चार सौ पैंतीस करोड़ की। और अगर इसका प्रॉफिट इस बार देखें हम तो प्रॉफिट आया है, ये देखिए जहाँ कभी लॉस में भी हुई थी कंपनी, चार सौ बावन करोड़ का लॉस भी आया था, लेकिन अब 2600 करोड़ के अराउंड इसमें प्रॉफिट देखने को हमें मिला है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो 1988 करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी ने दिया है इस बार, तो बहुत शानदार है ईयर ऑन ईयर। बस क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा सा डिप हो गया था, तो कोई बात नहीं है, वो करेक्शन हो गया है शेयर प्राइस में। देखिए अगर हम इसकी सेल्स ग्रोथ देखें तो देखेंगे आप इस साल 55 परसेंट से बढ़ी है, पिछले तीन सालों में 14 परसेंट से। प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो हमेशा देखिए अच्छी रही, पिछले तीन सालों में बत्तीस परसेंट, पाँच सालों में बयालीस परसेंट और इस साल छियासी परसेंट की। सी ए जी आर देखिए आप हमेशा चालीस के आसपास, पिछले तीन सालों में सैंतालीस और इस बार भी सैंतालीस परसेंट से बढ़ा हुआ है। तो बहुत शानदार एक ग्रोथ कंपनी करते हुए दिखाई दे रही है। बात कर लेते हैं कंपनी के रिजर्व और कर्जे की, तो कर्जा कंपनी के पास नहीं है, सिर्फ आठ करोड़ का कर्जा है। और रिजर्व अगर देखें तो देखिए 8,335 करोड़ का रिजर्व है कंपनी के पास। और कंपनी का अगर मार्केट कैप वगैरह देखते हैं हम तो अभी देखेंगे, लेकिन उससे पहले नाम देख लीजिए कंपनी का। कंपनी का नाम है Gujarat Narmada valley fertiliser and chemical limited. Chemical sector का एक शेयर है ये। कंपनी फर्टिलाइज़र वगैरह बनाती है, फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड्स और इंडस्ट्रीज केमिकल भी ये बनाती है कंपनी। सिर्फ नौ हज़ार चार सौ सैंतीस करोड़ की कंपनी है। करंट प्राइस छः सौ सात रुपये, नौ सौ बारह रुपये इसका हाई था और लो है तीन सौ चौरानवे रुपये, तो बिल्कुल बीचों बीच मिल रहा है। बुक वैल्यू देखिए पाँच सौ छियालीस रुपये अपनी बुक वैल्यू पर मिल रहा है। बिल्कुल छोटी सी कंपनी होने के बावजूद डिविडेंड भी कंपनी देती है ये। और पी बहुत सस्ता पौने पाँच का। आर ओ सी देखें तो तैंतीस परसेंट और आर ओ ई साढ़े चौबीस परसेंट का है। तो बहुत शानदार ये कंपनी लगती है मेरे को। तो दोस्तों अगर देखिए वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।